CD, DVD, device driver is missing दोस्तों ये प्रॉलम आपने Windows इंस्टॉलिशन के ताई मैं पता नहीं कितनी वर्फेस की वह सकता है आपने इसका solution भी निकाल दियो वाट अगर आपका solution अभी तक नहीं निकला है और आप अभी भी इसका solution सर्च कर रहे हैं तो इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा इसको कैसे result करें इस topic के उपर पहले भी मैं दो वीडियो बना चुका हूँ जो अलग method से मैंने इस issue को resolve किया वीडियो में आप उनको भी try कर सकते हैं अगर उसके बाद भी अगर आपका issue resolve नहीं हो रहा है तो आप इस method को try कर सकते हैं मैंने एक bootable pen drive से अपने laptop को boot किया है मुझे अपनी laptop में यह error आ रहा है तो यह error हमें तब आता है जब हमारी bootable pen drive या फिर bootable dvd में अगर usb 3.0 का driver अगर नहीं होता है तो हमें यह error आता है तो step 1 हम start करते हैं create a folder on a desktop as windows 7 and copy all your files and folders from a bootable pen drive here in windows 7 folder to bootable pen drive से मैंने सारी files and folders को इस एक नहीं folder में copy कर दिया step 2 में हम एक browser open करेंगे and type करेंगे www.antilight.com Antilight एक tool है इसको हम यहां से डाउन्लोड कर लेंगे and इसको install कर लेंगे अपनी system में तो это out 20 light tool मेरा install हो गया है step next 3 में एक browser फिर से उपन करेंगे गूगल सर्च बार में जाके टाइप करेंगे ड्राइबर USB 3.0 Windows 7 जिसकी वज़ा से यह प्रॉलम आ रही है हम उस ड्राइबर को कले डाउनलोड करके रखेंगे यहां पर आपको मदरबूर्ट की चिप chipset के according चिपसथ सीरीज के एकष्डिंग यह ड्राइबर डाउनलोड करना होगा मैंने अपने लफटॉप की जो सीरीज है चिपसथ सीरीज है मैंने उसके अपना ड्राइबर डाउनलोड कर लिया है इस driver की इस folder को मैं desktop पे एक separate folder बना की उसमें इसको रख लूँगा है और इसको अंजिप कर दूँगा है next step is so run nt lite tool as administrative go to add button select windows 7 folder which we created on desktop तो जब डेस्टोक पे हमने windows 7 का folder क्रेट किया था फाइल समने कोपी किती है उसका हम यहां पे select कर लें ना click on windows 7 professional directory under image history इस directory पे मैंने click कर दिया एक process start हुआ है थोड़ा सा time लेगा इसको हम fast forward ही में दिखाएंगे आप को थोड़ा सा wait करना होगा complete होने पे हमें we have to press on ok now go to driver section at left side click on add select directory driver का जो folder हमने desktop पे रखा था है यहां पे हम उसे select कर लेंगे now click on ok now click on apply on the finish tab expand image process queue now expand integrate drivers tab enable the checkbox boot.wim1 and boot.wim2 दोनो files को हम यहां पे checkbox को enable कर देंगे नीचे उसके नीचे हम create iso अगर टिक है तो ठीक है उसको दुबारा से टिक करेंगे वो हमें file का नाम iso file का नाम से type करने के लिए उचेगा उसके बाद iso label हमें type करने यह नाम करने है और we have to press on process tab on left top corner पैसोन यहस्टू स्टाट एप्लाइंग अल दी चेंज़िस तो हमारा ड्राइवर जो हमने डाउंलूड किया था हो इसमें हमने अप्लाइ कर दिया है और यह प्रॉसेस थोड़ा सा टाइम देगा क्योंकि यह एक नई करता है इसमें हमें ड्राइवर को इंक्लूड कर दिया है क्योंकि पहले नहीं था हमारी विंडोज थोड़ा सा टाइम लेगा मैंने इसको फास्वावर दिखा है इसलिए जंदी कंप्लीट हो जाएगा तो यह वेट उन्टिल प्रॉसेस कंप्लीट प्रेस अनन ओ के तो फिनेश्टी आइस क्रेशन प्रॉसेस जाके देख लेंगे हमारी आइस फाईल प्रॉसेट होई है यह नहीं तो जो आपत दिया था वहाँ पे हमारी आइस फाईल विंड सेवन के नाम से क्रिए हो गई है Step 5. Open any web browser and type roughhouse.ie अब हम roughhouse tool download करके उसमें इस ISO फाइल को बंड कर लेंगे एक pen drive में क्योंकि इस ISO हमारी updated है, driver हमें इसमें डला हुए है तो इस ISO से हम एक नई Windows की bootable pen drive बनाएंगे roughhouse tool download करके उसको run as administrator किया है, मैंने select tab में जाके मैंने image file को select कर लिया है इसमें और कुछ change करने की जरूत नहीं है वाकी सारे options same रहेंगे, start करने से पहले एक और चेक कर लें कि आपकी pen drive properly inserted है pen drive का size minimum 4G भी होना चाहिए इसके बात process start कर देंगे, wait करेंगे थोड़ा सा यह भी time लेता है मैंने fast forwarding में चलाया है इसलिए जल्दी हो जाएगा, complete हो गया है इस bootable pen drive को हम उसी laptop में insert करेंगे जिसमें हम यह problem आ रहा था F9 करके bootable media select करेंगे pen drive और देखेंगे कि error आ रहा है यह नहीं है तो दोस्तों जैसा कि मैं बता रहा था कि मैंने अलड़ी दो वीडियोज डाले हुए आप उनको भी try कर सकते हैं वो वीडियोज मेरे बहुत ज़्यादा लोग उने पसंद किये यूट्यूब पर काफी चले मुझे लगा यह solution भी आपके साथ सेयर करना चाहिए तो मैं जब तक खुद किसी solution को test ना कर लूँ तब तक मैं वीडियोज डालता नहीं हूँ वीडियो मैंने टेस्टिंग के बाद डाले मुझे अच्छा लगा तो आप देख सकते हैं कि यहां पर हमारा issue resolve हो गया हमारी drives detect हो गई है USB driver जो हमने inject किया था उससे काम हो गया तो दोस्तों मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आयो तो प्लीज इसे like करें share करें और मेरे चनल को subscribe करें बैल एकन को प्रेस करना ना भूलें तक कि मेरे आने वाले जो भी वीडियो हैं उनकी information नोटिफिकेशन आप तक पहुंसता रहे थैंक्यू नमस्कार